हाई अबरिवन कैसे आप सब मैं राजन चौधरी हाजिर हुआ हूँ आपके लिए आज कुछ विकेंसिस लेकर के मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त नौकरी चाहते हैं पर होता क्या है हमारे साथ हम जॉब इजली करना ही पाते हैं हमें मार्केट में जॉब नहीं मिलती है हमें बहुत धक्के घाने पड़ते हैं और उसके बाद हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं हमेशा की तरह मैं यह बात आपसे जरूर शियर करूँगा इस वीडियो में कि जो भी विकेंसिस में आपको बताता हूँ में किसी भी तरह का कोई भी चार्च नहीं लेता हूँ मेरी ये विकेंसिस बिल्कुल फ्री ऑफ कोस्ट रहती है ताकी मैं इस देश में से इस समाज में से बेरुजगारी को खदम करने में अपना एक एहम रूल अदा कर पाऊँ मेरी कोशिश रहती है कि सभी को कही न कहीं रुजगार तिला पाऊं मेरी कोशिश रहती है कि कोई भी मेरा भाई बहन दोस्त बुखा नहीं सोना चाहिए उसको कहीं न कहीं रुजगार जरूर मिलना चाहिए और हमेशा की तरह आपसे एक बात मैं ये भी शेयर करता हूँ कि प्लीज गलत कंसल्टन्स के चक्कर में मत फ़सा करो बहुत सारे आप भाई बेहन दोस्त पांच पांच हजार दस दस हजार कंसल्टन्स को दे करके आ जाते हो एडवांस में उसके बावजूद आपकी नौकरी नहीं लगती है मेरे बहुत सारे भाई बेहन दोस्त उस चक्कर में कंसल्टन्स के आगे पीछे गूमते हैं उनके चक्कर मारते हैं उनको कॉल्स करते हैं उसके बावजूद उनकी नौकरी नहीं लगती है और होता कहा है कि आपकी call भी pick नहीं की जाती है और last में हम एक depression का शिकार हो जाते हैं कई बार तो मेरे बहुत भाई, बहनों, दोस्तों के साथ एक गलत काम भी हो जाता है उनके career के साथ खिलवाड किया जाता है उनके career को बर्बाद किया जाता है हम बनना एकाउंटेंट चाहते हैं हमारी रेलिवेंसी एकाउंटेंट की होती है और बना हमें क्या दिया जाता है रेसप्शनिस्ट हम बनना इंजीनियर चाहते है हमारी रेलिवेंसी इंजीनियर की होती है और हमें बना क्या दिया जाता है टेली कॉलर तो आप सबसे एक request है कि आप वो करो जो आप करना चाहते हो आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है यह नहीं है कि आपको नौकरी नहीं मिल रही है था आप कोई भी नौकरी कर लेंगे जस्ट सबसे पहले अपना passion देखा करो आपका जो passion है उसी की तरफ चाहो अगर आप अपने passion को देखोगे तो आपको नौकरी जरूर मिलेगी और आपके मतलब की नौकरी जरूर मिलेगी और हाँ जो भी विकिंसिस मैं आपको बताता हूँ अगर आपको लगता है आपने 5 दिन देखा 10 दिन देखा 15 दिन देखा आपके मतलब का कुछ नहीं आ पा रहा है तो आप एक काम जरूर किया कीजिए मेरे इन वीडियोज में मेरे इस चैनल पर और भी ऐसे वीडियोज होते हैं जो बिजनस से रिलेटिड होते हैं मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए बिजनस से रिलेटिड वीडियोज भी बनाओ कई पर क्या होता है कि हमारे अंदर एक ऐसा पैशन होता है जिसको हम बाहर निकालना नहीं चाते हैं या हम निकाल ही नहीं पाते हैं हम करना कुछ और चाते हैं और कर कुछ और रहे होते हैं कुछ लोग बिजनस माइंडेड होते हैं बने बिजनस के लिए होते हैं उसके बावजूद वो जॉब में जा रहे होते हैं मैं ऐसी रिसर्च करके बुक्स पढ़के ऐसे बिजनस के बारे में बताता हूँ जिसमें आप बिना investment के भी कारोबार कर सकते हैं या फिर low investment के साथ भी कारोबार कर सकते हैं तो आप उन वीडियो को जरूर देखा कीजिए हो सकता है आपके मतलब का कुछ निकल आए हो सकता है आपका passion बाहर निकल आए अब आपको क्या करना है अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacances है तो please comment box के जरीए मेरे से information हासिल कीजिएगा अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacances नहीं है तो please इन vacances को आगे share जरूर कर दिया करो हो सकता है आपके share से किसी भाई, किसी बेहन, किसी दोस्त को रुजगार मिल जाए हो सकता है आपके share से किसी की जिन्दगी बन जाए हो सकता है आपके share से किसी की जिन्दगी बच जाए हो सकता है आपके share से कोई दो वक्त की रोटी का मुथाच है तो उसको तीन वक्त की रोटी मिल जाए सिर्फ आपकी वज़े से तो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना हो सकता है किसी की जिन्दगी बनाद पाओ और आपको दूआ मिलेगी उसके बाद और ये मेरा चैनल सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा और आपको क्या करना है इन जॉब्स के लिए मैं आपको फॉन नंबर और इमेल आइडी डिरेक्ट नहीं बता रहा हूँ क्योंकि कई बार कुछ लोग वीडियो मेरा ये 15 दिन के बाद देखते हैं पहली बार देखते हैं महीने के बाद देखते हैं और इतने में जॉब फिल आउट हो जाती है और आप उस पर कॉल करते हो तो सामने वाली कंपनी इरिटेट भी हो सकती है तो आपको लेटेस्ट विकेंसिस के लिए क्या करना है आपको मेरे टेलीग्राम नंबर 9888330068 पर एक हेलो सेंट करनी है आपने प्ले स्टोर में जाना है प्ले स्टोर में जाने के बाद एक मुबाइल एप टेलीग्राम इंस्टॉल करनी है इंस्टॉल करने के बाद आपने मेरा फोन नंबर 9888330068 शेयर करना है 688 सेव करने के बाद आपको मेरे टेलीग्राम पर हेलो सेंट करना है जैसे ही हेलो सिंट करेंगे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आएगा लिंक आने के बाद आपको विकिंसी दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी जिन में डिरेक्ट फोन नंबर्स होते हैं डिरेक्ट एमिल आइडी भी होती हैं और एक और बाद कई बार कुछ फोन नंबर्स हो सकता है गलत निकल आएं क्योंकि मेरे पास दूर दूर से फोन आते हैं एम्प्लॉयर्स के फोन आते हैं तो जैसी विकंसी आती है तो मैं पोस्ट कर देता हूँ तो कई बारी बाद में पता लगता कि वो भी एक consultant था और अगर consultant था और आप उनको call करते हो और अगर आपसे पैसे माँगे जाते हैं तो आपसे एक request है कि किसी भी तरह का कोई भी पैसा आपने advance में किसी को नई देना है और आपसे एक और बात भी share करूँगा कुछ लोग मेरे नाम पर आपसे पैसे मांग सकते हैं बट आपसे मैं सिर्फ एक ही बात की रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मैं कभी भी जाब्स के लिए इन प्लेस्मेंट्स के लिए किसी से भी किसी भी तरह का कोई भी एडवांस या कोई भी लास्ट पे पैसा किसी भी तरह का कोई भी चार्ज मैं नहीं लेता हूँ मेरी ये vacances बिल्कुल free of course रहती है मेरी ये vacances society के लिए बिल्कुल एक सेवा रहती है मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूँ जस्ट आप सब के लिए मेरे भाईयों के लिए एक help रहती है तो चलिए आज start करते हैं आज की vacances ये रही वाज की vacances रहेंगी चंडेगड की मेरे जो भी भाई बेहन दोस्त चंडेगड में रहते हैं उन सब के लिए आज की options रहेंगी चंडेगड में हमें एक company में support specialist चाहिए support specialist की अगर मैं बात करूँ salary आपको 4 lakhs per annum मिल जाएगा आपकी communication skills English में चाहिए वो verbal हो चाहिए वो written हो दोनों में बहुत अच्छे होने चाहिए ये है कि आपकी तो ये job है ये day shift की नहीं है ये night shift की job रहेगी अगर मैं बात करूँ आपकी qualification की तो कम से कम आपने graduation कर रखी हो किसी भी stream में कर रखी हो चल जाएगा कम से कम आपके पास एक साल का experience होना चाहिए customer support executive का अगर मैं आपकी sport specialist requirements की बात करूँ तो आपको daily operations जितने भी है उनको handle करने है and business of the company जितने भी है सारे आपने handle करने है आपको review करना है support को understand करना है जितने भी clients है उनको proper आपने assist करना है इसके इलावा documentation आपने proper देखनी है आपको proper एक positive attitude होना चाहिए आपके पास आपको client को positive करना है even that उनको अच्छी service देने में पूरा अपना सहयोग देना है अगर मैं बात करूँ इसमें आपके skills बहुत अच्छे होने चाहिए अगर client ज्यादा आ जाए अचानक से तो आपके अंदर उसको handle करने की भी एक शमता होनी चाहिए कि आप उसको अच्छे से attend कर पाएं timings and salary दोनों discuss किये जाएंगे interview के time पर उसके बाद हमें एक office में office administrator चाहिए कम से कम आपके पास 6 महीने का experience होना चाहिए responsibility की बात करूं तो आपको manage को staff को manage करना है आपको even that सारे office के जो भी assets होते हैं उनको अच्छे से supervise करना है maintenance आपने करनी है IT का काम आपने देखना है जितने भी interactions होते हैं चाहिए telephonically है चाहिए वो mails के जरीए है आपने invoice generate करने है daily basis पर purchase orders जो है वो भी आपने generate करने है इसके इलावा जो भी payments का follow-up है वो आपने अपने ऊपर team leader को देना है इसके इलावा जो भी day-to-day office activities होती है वो आपने देखनी है HR activities भी आपने देखनी है basic accounting भी आपने देखनी है चाहिए आपके written और verbal skills बहुत अच्छे होने चाहिए चाहे वो English में है चाहे वो Hindi में है चाहे वो Punjabi में है इसके इलावा multitask आप करने के लिए proper capable होने चाहिए और इसके इलावा आपके skills proper अच्छे होने चाहिए timings and salary दोनों discuss किये जाएंगे interview के time पर उसके बाद हमें एक company में web and UI developer चाहिए आपको experience होना चाहिए कम से कम एक से तीन साल का technology की बात करो तो HTML, CSS, Bootstrap, Agix, PHP, MySQL, REST API ये सब की आपको अच्छे से knowledge होने चाहिए timings and salary दोनों discuss किये जाएंगे interview के time पर आज की कुछ vacancies अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacancies हैं तो आप comment box के जरीए मेरे से information हासिल कर सकते हैं अगर आपको लगता है आपके मतलब की vacancies नहीं हैं तो please इन vacancies को आगे share करना मत भूलिएगा हो सकता है आपके share से हमारे किसी भाई किसी बहन किसी दोस को रुजगार पिल जाए हो सकता है किसी की जिन्दगी बन जाए जब आपकी job लगती है तो मुझे comment के जरीए जरूर बताया करो आपके comment से मुझे परेड़ना मिलती है कुछ अच्छा करने की कुछ नया करने की यहां तक कि अगर आपको लगता है कोई कमी भी है तब भी जरूर बताया करो ताकि मैं उस चीज में सुधार कर पाऊँ Thank you so much